Hey everyone, welcome back, welcome back to the session. तो भाई आज इस session में हमारा जो डिस्कशन होने वाला है that is about practice session of electrical capacitance. जो ये Electrical Capacitance है इसका Practice Session होने वाला है। तो जल्दी से एक बार चैट बॉक्स के अंदर ज्वाइन करेंगे, जल्दी से एक बार uh, इस क्लास के अंदर ज्वाइन करेंगे और बताएंगे is everything fine with the audio and video. क्या ऑडियो और वीडियो में सब कुछ ठीक है? अगर ऑडियो और वीडियो में सब कुछ ठीक है तो हम इस session की शुरुआत करेंगे। तो जल्दी से एक बार बता दो, मैं भी अपने एक बार फोन में चला लेता हूं ताकि वीडियो को चला लेते हैं, ताकि हमें भी ऑडियो और वीडियो का सारा कुछ पता लगता रहे। जल्दी से एक बार बताएंगे।
तीस लाख से भी ज्यादा म्यूचुअल फंड
हाँ जी, ऑडियो वीडियो सब कुछ ठीक है?
ऑडियो वीडियो में सब कुछ ठीक है तो हम इस session की शुरुआत करेंगे। ऑडियो वीडियो सब कुछ ठीक है?
हाँ सर फाइनली आ गए। थोड़ा सा फिर वही बात कर रहा था, टेक्निकली मैं थोड़ा सा अच्छा नहीं हूँ, तो टेक्निकल चीजें थोड़ा सा संभालने में मुझे टाइम लग जाता है, इसलिए मैं हमेशा लेट हो जाता हूँ, है ना। तो चलिए फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर देना यार, मैं एक बार वीडियो को शेयर कर दूं सबके साथ ताकि सारे बच्चे ज्वाइन कर पाए। चलिए the class is live now. अब एक बार फटाफट से ये बता दो यार, सबको capacitance के बारे में सब कुछ पता है? चलिए चलिए बढ़िया से रेडी विद फुल जोश and this is a practice session of electrical capacitance. एक बहुत बेहतरीन session होने वाला है Electrical Capacitance, ये हमारे session का नाम होने वाला है। अरे क्वेश्चन ही तो कराने हैं डॉक्टर अमित, आज आज करने तो क्वेश्चन ही हैं सर। आज लेक्चर 9 नहीं है, मैं तो capacitance का काउंट कर रहा हूँ, capacitance का तो 5 है ना। वैसे पूरा Electrical Capacitance पूरे चैप्टर का 5th है, तो ये लेक्चर नंबर 9, अच्छा पहले 8 था, चलो 9 कर लेंगे। ये लेक्चर नंबर हमेशा हमारा गलत हो जाता है। चलो अब यार अनअकैडमी के ऑफर्स मैं आपको दिखा देता हूँ। ना you can crack NEET UG with Unacademy plus और आइकॉनिक Subscription. आप देख पा रहे हो जब आप प्लस और आइकॉनिक का Subscription लेते हो और साथ में अगर आपको सीबीएसई प्लस का भी Subscription चाहिए तो will get the 36% off. आपको यहाँ पे 36% तक का ऑफ मिल रहा है। भाई बहुत बड़ा ये ऑफर चल रहा है आपके लिए। अगर आप इसके अंदर Enroll करना चाहते हैं तो you have to use a code KHATTAR10।
आपको इस KHATTAR10 का यूज करना है इसके अंदर Enroll होने के लिए, और ये वाला कोड आपको मैक्सिमम सेविंग्स करा देगा, आपकी आपकी जितनी हो सकती है उतनी सेविंग्स यहाँ पे करा देगा। अच्छा, 36% तक का ऑफ है, एक बहुत बड़ा ऑफर है। अगर एक बहुत बड़ा ऑफर है तो एक बहुत बड़ी सेविंग्स आपकी हो सकती है। अगर एक बहुत बड़ी सेविंग्स आपकी हो सकती है तो आप इसके अंदर Enroll कर सकते हैं by using a code KHATTAR10, ठीक है। और, uh, काउंसलिंग फेस्टिवल, ये तो नई चीज आ गई आप लोगों के लिए, ट्वेंटी फिफ्थ से लेके थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक। Now you can interact with your favourite educator. आप, uh, स्पेशल सरप्राइज भी आपको मिलेगा जो लर्नर्स इसको अटेंड कर रहे हैं। एक तो काउंसलिंग भी मिल रही है, स्पेशल सरप्राइज भी मिल रहा है। जो लर्नर्स इसको अटेंड कर रहे हैं अपने फेवरेट Educator से बात करने का मौका मिल रहा है, और ये मौके बहुत कम मिलते हैं, तो इसका बेनिफिट उठा लो और अपने फेवरेट Educator से बात कर लो और काउंसलिंग करो, ठीक है ना। ये कंपीट प्रोग्राम तो आपको पता ही है, कंपीट के अंदर आप दूसरे स्टूडेंट्स के साथ कंपीट कर सकते हो, बैटल कर सकते हो, क्विज कर सकते हो और देख सकते हो आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो। 2,40,000 मैच ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, और भी बहुत सारे मैचेस आने वाले हैं, और भी बहुत सारे मैचेस मैचेस आप इसके अंदर, अ, कंप्लीट कर सकते हो। नाउ यू हैव, अब अपनी नॉलेज तो बढ़ाओ बढ़ाओ, साथ में प्राइजेस जीतने के चांसेस हैं। 2 लाख तक के <laughs> कैश प्राइजेस, मतलब 2 लाख तक के प्राइजेस हैं आपके पास, और एक लैपटॉप जीतने का चांस है, लैपटॉप जीतने का चांस है। और लैपटॉप जीतने का चांस तब भी होगा जब आप वीडियो को लाइक करा करोगे। करते हो ना लाइक? नहीं किया ना अभी तक? चलो कर दो, अब कर दो, कोई बात नहीं। अच्छा, अब ये स्टेट सीईटी आपके लिए, अगर आपको कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आप अपने चाहे NEET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, now you can achieve your dream by cracking state CET. Pre book today at rupees, आप इसको प्री बुक कर सकते हो 49 रुपीज में और assured 50% discount on the launch price. Now you can enroll in this by using a code KHATTAR10। आप KHATTAR10 का यूज करके इसके अंदर Enroll कर सकते हो, और this is a code for your registration. जब आप इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको ये कोड यूज करना है KHATTAR10। और हमारे जो ऑफलाइन सेंटर है वो अब आपको पता है 4 सिटीज में तो ऑलरेडी थे, अब ये 5वीं सिटी इंदौर में भी आ चुका है। अब, uh, now you can learn from the cities best educator of IIT JEE, चाहे NEET UG की बात करो चाहे आईआईटी जेईई की बात करो। अब यहां से हो क्या रहा है, कोटा, लखनऊ, नोएडा और पटना, 4 जगह तो आ चुके थे, अब 5वीं जगह जब हमारा इंदौर में सेंटर आ चुका है। Now you can enroll. अगर आप ऑफलाइन सेंटर में भी Enroll करना चाहते हैं तो KHATTAR10 का यूज कर लेना, वहां भी आपको मैक्सिमम सेविंग्स मिल जाएंगी, चाहे ऑफलाइन लेना हो चाहे ऑनलाइन लेना हो, मैक्सिमम सेविंग्स करनी हो तो कोड यही यूज करना। मैक्सिमम, मैक्सिमम सेविंग्स करनी हो तो कोड यही ये यूज करना। चलिए, अब इसके बाद ये सारी चीजें तो आपको मैंने बता दी, कैसे हमारे बैचेस चल रहे हैं, कैसे हमारी चीजें चल रही हैं यहाँ पे। ये सारे, अ, ग्रोथ बैच, एक्सेल बैच है और कॉन्कर बैच है, ये सारे बैचेस चल रहे हैं। Now can we start with this session? जल्दी से एक बार, ये लेक्चर नंबर 9 आखिरी लेक्चर होगा capacitance का, कल से इलेक्ट्रिसिटी शुरू करेंगे।
कल से इलेक्ट्रिसिटी शुरू करेंगे, करंट, कल से करंट इलेक्ट्रिसिटी हमारा बहुत बढ़िया बेहतरीन तरीके से शुरू हो जाएगा। तो बस आपको यहाँ पे बने रहना है और अपनी preparation को जारी रखना है ताकि आप लोग बढ़िया तरीके से प्रिपेयर कर पाओ। Can we start with the first question in the chat box? अब पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, ये Practice Session है तो क्वेश्चन प्रैक्टिस होने वाले हैं। ऐसे थोड़ा ना थोड़ा सा जोश तो चैट में दिखाना पड़ेगा। हाँ, कल करंट के झटके पड़ेंगे, कल करंट इलेक्ट्रिसिटी शुरू करेंगे। चलिए let's go for the first question. The capacitance of a parallel plate capacitor, the capacitance of a parallel plate capacitor with air as medium is a 6 microfarad. When the introduction of dielectric medium, the capacitance become 30 microfarad. Medium डालते ही 30 microfarad होगी। The permittivity of the medium is, उसका permittivity कितना होगा अगर एप्सिलॉन नॉट दे रखा है 8.85 into 10 raised to power minus 12। चलिए आंसर बताएंगे। एक बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, आपको इसका capacitance दे रखा है एयर में 6 माइक्रोफैराड और फिर इसका capacitance मीडियम में दे रखा है 30 माइक्रोफैराड। अच्छा, मीडियम में डालने से capacitance इंक्रीज होता है डिक्रीज होता है? मीडियम डालने से capacitance इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है? चैट बॉक्स के अंदर वीडियो बिल्कुल सही आ रहा है यार, मेरे पास भी चल रहा है फोन के अंदर, बिल्कुल सही क्वालिटी है, there is no issues with the video quality. आपके फोन के अंदर है, इंक्रीज होता है। तो इसकी जो फाइनल capacitance होती है वो के टाइम्स ऑफ इनिशियल capacitance है। तो सी की वैल्यू दे रखी है आपको 30, के निकालना है, ये 6 है, तो आपके जो के की वैल्यू आएगी that is dielectric constant, that will become equal to 5। यहां से डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट 5 आएगा। के टाइम्स इंक्रीज हो जाता है इतना पता है ना, के टाइम्स इंक्रीज हो जाता है इतना पता है। अब के का फॉर्मूला होता है एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। तो यहां से एप्सिलॉन किस, एप्सिलॉन किसके बराबर होगा, के टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन नॉट, और एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू इन्होंने दे रखी है दैट इज, अच्छा के की वैल्यू तो हमारे पास आ गई, के की वैल्यू तो हमारे पास आ गई 5, और एप्सिलॉन नॉट कितना है 8.85 into ten raised to power minus twelve, eight point eight five into ten raised to power minus twelve. अगर मैं इसको कैलकुलेट करता हूं ना, ये आएगा forty four point, forty four point four into ten raised to power minus twelve, something like ऐसे आएगा। और अगर या आई थिंक 44 ही आएगा, सिर्फ 44 पॉइंट समथिंग आएगा, नो प्रॉब्लम्स विद दैट। इसके अंदर थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं। अब यहां से इसको पीछे शिफ्ट कर लो, जब पीछे शिफ्ट करोगे ना 44.2 आएगा आई थिंक। तो ये एप्सिलॉन किसके बराबर हो जाएगा? 0.44 into ten raised to power minus ten. 0.44 into ten raised to power minus ten. अब ये यही पूछा था आपसे परमिटिविटी कितनी होगी, क्या आपका आंसर भी यही आया है? The answer is 0.44 into ten raised to power minus ten. अरे ये पावर देखो 0.44 है ना, पीछे लेके जाना है। अगर पीछे लेके जाना है, पीछे ले जाने का मतलब क्या होगा? अभी आपको पावर को नेगेटिव में कम करना है। ए कैसे आ गया भाई तुम्हारा? ए कैसे आया? माइनस थर्टीन पावर कैसे आई? पहले तो ये बताओ माइनस थर्टीन कैसे आई पावर? अब यहाँ पे पावर माइनस टेन होगी ना, zero point four four into ten power minus ten. Option number C correct अभी इसका, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट। और ये क्वेश्चन NEET 2022 2020 में पूछा गया था। कोई ज्यादा डिफिकल्ट है क्या? बताओ एक बार, क्या ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्या? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। क्या ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये? हाँ बढ़िया, चलो लाइक करते रहा करो यार वीडियो। जिन्होंने बच्चों ने वीडियो लाइक नहीं किया ना, वो लाइक जरूर कर देंगे वीडियो। आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। अरे भाई साहब, two thin dielectric slab of dielectric constant K1 and K2, K2 greater than K1 are inserted between the plates of a parallel plate capacitor as shown in a figure. The variation of electric field between the plates uh, with distance d as measured from the plate P is upper, uh, correctly shown. अच्छा मुझे बताओ कंडक्टर और डाइलेक्ट्रिक में क्या फर्क होता है? कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है? कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है? कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है? एक बार चैट बॉक्स में फटाफट से बता दो। जीरो। लेकिन डाइलेक्ट्रिक के अंदर क्या हो जाती है? रिड्यूस हो जाती है। इतना पता होगा ना, डाइलेक्ट्रिक के अंदर रिड्यूस हो जाती है, जीरो नहीं होती, कम हो जाती है। जैसे आप डाइलेक्ट्रिक स्लैब के अंदर घुसोगे वहां पे जाके इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगी। तो पहले देख रहे हो कुछ एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, डाइलेक्ट्रिक स्लैब में जाके इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगी, डाइलेक्ट्रिक स्लैब में जाके इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगी, फिर उसके बाद फिर उतनी ही हो जाएगी, फिर उतनी हो जाएगी। देखो पहले कुछ होगी फिर उसके बाद कम होगी। पहले ऑप्शन में इंक्रीज हो रही है तो ये गलत है, ये दूसरे ऑप्शन में डिक्रीज हो रही है नो डाउट ठीक है, तीसरे ऑप्शन में डिक्रीज हो रही है सही है, और फोर्थ ऑप्शन में तो बोल दिया जीरो होगी, तो ये फोर्थ ऑप्शन भी गलत है।
अभी तक दो ऑप्शन को हम एलिमिनेट कर पाए हैं। कौन कौन से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पाए हो? ए और डी। ए को एलिमिनेट क्यों भरा? क्यों बोल रहे हैं ए में इंक्रीज होगी, जबकि इंक्रीज नहीं होती, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज होती है, जबकि इंक्रीज नहीं होती, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज होती है। फिर उसके बाद ये बोल रहे हैं जीरो होगी, जीरो तो कंडक्टर में होती है, डाइइलेक्ट्रिक में नहीं होती, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद ये देखो यार, ये बोल रहे हैं पहले डिक्रीज हुई फिर इंक्रीज होगी। ऑप्शन नंबर बी भी गलत है, पहले डिक्रीज हुई, अगले केस में और ज्यादा डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि उसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बड़ा है, क्योंकि उसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बड़ा है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आ रहा है। देखने से ही पता चल रहा है ना सी है, पहले कांस्टेंट स्लैब के अंदर जाती डिक्रीज, फिर बाहर आती कांस्टेंट, फिर डिक्रीज, फिर constant. Option number C is correct answer. आई बात समझ? बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन था, लेकिन ग्राफ आ गए, डायग्राम आ गया, ग्राफ आ गया, डायग्राम आ गया तो डिफिकल्ट लगता है, लेकिन इतना डिफिकल्ट होता नहीं है ये। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question on your screen is two parallel metal plates having charge plus Q and minus Q face each other at a certain distance between them. If the plates are not dipped in kerosene oil tank, the electric field between the plates. जल्दी से बताएंगे क्या होगा, जो प्लेट्स के बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके बीच में क्या बनेगा। <coughs> क्या बोल रहा, दो मेटल प्लेट्स हैं, एक के पास प्लस क्यू चार्ज है, एक के पास माइनस क्यू चार्ज है। तुम्हारे हिसाब से तो यार ये एक मेटल प्लेट है, इसके ऊपर प्लस क्यू चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, दूसरी मेटल प्लेट के ऊपर माइनस क्यू चार्ज है, तो ये काइंड ऑफ अ कैपेसिटर ही तो बन रहा है, काइंड ऑफ अ कैपेसिटर ही तो बन रहा है। और इसके बीच की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका फॉर्मूला होता है सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट। अब ये सिग्मा तो कांस्टेंट है, एप्सिलॉन नॉट मीडियम में जाते ही के टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। अब इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी one by K sigma by epsilon naught. तो ये, ये ओरिजिनल इलेक्ट्रिक फील्ड थी। So electric field will become one by K times of original electric field, that is electric field decreases by a factor of K. Electric field decreases by a factor of K. क्या पता लग गया भाई ये के के फैक्टर से डिक्रीज हो जाएगी। रिमेन्स कांस्टेंट कैसे होगा भाई? बच्चे बोल रहे कांस्टेंट रहेगी, पानी में डालने मतलब केरोसिन ऑयल में जाने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब यार इलेक्ट्रिक फील्ड का formula sigma by epsilon naught है, मीडियम में जाके वो के एप्सिलॉन नॉट हो जाता है।
अगर के एप्सिलॉन नॉट हो गया तो के नीचे आया ना अब, तो इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीजेस बाय के, उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड के टाइम्स डिक्रीज हो जाएगी। क्यों भाई, ऐसा ही है? आई बात समझ? तो भाई देखो तीनों क्वेश्चन में हमने वही करा, पहले वाले में यही बात करी capacitance इंक्रीज होती है, दूसरे वाले में देखा इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर डिक्रीज होती है स्लैब के अंदर जाने के बाद। और ऐसे ही अगर मेटल प्लेट क्या हो, अगर हमने एक केरोसिन ऑयल में डिप कर दिया तो केरोसिन ऑयल में डिप करने के बाद उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज हो जाएगी बाय अ फैक्टर ऑफ के। चलो भाई next question, a parallel plate condenser with oil between the plates of dielectric constant 2 has a capacitance C. If the oil is removed, the capacitance of the capacitor become, the capacitance of the capacitor become. Answer in the chat box. देखते हैं किसका आंसर सही आता है। जब ऑयल था तो capacitance C थी, बिना मीडियम के अगर ऑयल को रिमूव कर दिया गया तो capacitance कितनी होगी? <laughs> भाई मेरे थोड़ा सा ध्यान से सोचो और ध्यान से बोलो। बी यार मेरी बात सुनो, क्या तुम्हें पता है मीडियम में जो capacitance होती है वो के टाइम्स ऑफ इनिशियल capacitance होती है, और ये जो आपको फाइनल capacitance दे रखी है ये कितनी है, सी, के की वैल्यू कितनी है टू, ये सी नॉट, और ये हमें इनिशियल capacitance निकालनी है मतलब बिना मीडियम के, तो ये आपका सी बाई टू नहीं आएगा आंसर। भाई मेरे ये सी नॉट पूछा गया ना, अब मीडियम वाली capacitance आपको गिवन है सी है, और ये बोल रहे हैं बिना मीडियम वाली कितनी है, तो इसका आंसर तो सी बाई टू आएगा ना। अब थोड़ा सा सोचना था, यहां पे मीडियम की capacitance दी हुई है, वैक्यूम की पूछी गई है। आज तक जितने भी क्वेश्चन आते थे उल्टा आता था, capacitance वैक्यूम की आती थी, मीडियम की पूछी जाती थी, यहां उल्टा कर दिया, मीडियम की पूछी थी, मीडियम की दे रखी थी और वैक्यूम की निकालनी थी। तो यहां से सी नॉट का फॉर्मूला क्या आ गया, C by two. C naught का फॉर्मूला क्या आ गया, सी बाई टू। चले आगे, बहुत बहुत इजी, हाँ थोड़ा सा गिवन के हिसाब से कंफ्यूज हो गए होगे ना, है ना। चलो आ जाओ। अरे बाप रे, खतरनाक खतरनाक खतरनाक। चलो देखते हैं कौन कौन सा बच्चा सही आंसर करता है इसका। अच्छा तुम ये बता दो यार, मैं मैं एक छोटे छोटे से सवाल पूछता हूं आपसे, छोटे छोटे से सवाल पूछता हूं, ठीक है भाई। जो सीरीज में कैपेसिटर ऐड होते हैं वो कैसे होते हैं? सीरीज में जो कैपेसिटर ऐड होते हैं वो कैसे ऐड होते हैं? <laughs> कोई नहीं समझा रहे हैं। अच्छा इसके लिए ना एक कंसेप्ट सिखाना पड़ेगा आपको, एक मिनट का वेट करेंगे सिर्फ। ओ माय गॉड, चलो अब इसमें कंसेप्ट क्या है, मान लो ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, ये दो पैरेलल प्लेट लगी हुई है, इस पे चार्ज प्लस क्यू और इसके बीच में माइनस क्यू है, इसके बीच में दो मीडियम आ गए, ये मीडियम जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन था, ये मीडियम जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के टू था। अब मुझे ये पता करना है ये जो दो मीडियम है ये सीरीज में या पैरेलल में है। मुझे सिर्फ ये पता करना है भाई ये जो मीडियम है ये सीरीज में या पैरेलल में। एक मिनट रुको यार। अच्छा क्या ये बताओ भाई, मुझे उसके एक एंड से, एक प्लेट से दूसरी प्लेट से पहुंचने के लिए, एक प्लेट से दूसरी प्लेट में पहुंचने के लिए क्या दोनों मीडियम में से पास होना जरूरी है? क्या दोनों मीडियम में से पास होना जरूरी है, या एक मीडियम से पास होऊंगा और अपने आप पहुंच जाऊंगा वहां पे? क्या दोनों में से पास होना जरूरी है? यस और नो? अगर दोनों में से, अगर दोनों कैपेसिटर में से पास होना जरूरी हो जाता है, that is called to be an series combination. ये सीरीज कॉम्बिनेशन है। और अगर मान लो मैं मीडियम को ऐसे डालता इस तरीके से, एक मीडियम दो मीडियम, ये पहला मीडियम, ये दूसरा मीडियम, ये तीसरा मीडियम, इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट K1, इसका K2 और इसका K3। क्या आप तीनों में से पास होना जरूरी है या किसी एक में से चले जाएं? K1 में से, K2 में से या K3 में से? एक में से भी जा सकते हो ना, या तो इधर से चले जाओगे या इधर से चले जाओगे या इधर से चले जाओगे। You will choose either one of them, you will choose either one of them. किसी एक पाथ को चूज करोगे। अगर किसी एक पाथ को चूज करोगे तो कैसा कॉम्बिनेशन होगा? Parallel combination. This type of combination is called parallel combination. तो आपको पहचानना है सीरीज कॉम्बिनेशन होगा या पैरेलल होगा। पैरेलल में तो सिंपली ऐड होते हैं और सीरीज में रेसिप्रोकल करके ऐड होते हैं। सीरीज में रेसिप्रोकल करके ऐड होते हैं। Let's go for the question now. अब हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मुझे बताओ ये K1, K2 और K3 सीरीज में है या पैरेलल में है? K1, K2 और K3 सीरीज में है या पैरेलल में है? जल्दी बताओ। K1, K1, K2 और K3 आर इन सीरीज और पैरेलल? पैरेलल। अरे मेरे भाई यहां से मैं बोल रहा हूं, या तो इससे जाएंगे या इससे जाएंगे या इससे जाएंगे। Either one of the path choose करेंगे ना। अगर किसी एक पाथ को चूज करना है तो ये कैसा कॉम्बिनेशन है? पैरेलल। अरे देखो यहां से यहां जाना है, मेरी बात ध्यान से सुनना। आपने इस प्लेट से यहां तक जाना है, कोई एक पाथ से आओगे तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन, और ये जो इसका आंसर आएगा वो के फोर के साथ सीरीज में हो जाएगा। तो फिर भाई तू चला जाना यार, तेरे को किसी ने कुछ बोला है क्या यहाँ पे? मतलब इनको बीच में आना भी है, पूरा लेक्चर सुनना भी है और बोलना भी है। क्या मतलब सैल्यूट है तुम जैसे बंदों को। फिर जा भाई, अपना टाइम क्यों खराब कर रहे हैं, अपनी नीट की तैयारी कर, डॉक्टर बन और लोगों को मार। चलो पहले कैपेसिटर की capacitance, इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के वन है और इसका एरिया ए बाई थ्री है, एप्सिलॉन नॉट, और इसका डिस्टेंस डी बाई टू है। तो पहली capacitance आएगी two by three K one A epsilon naught by D. C two is equal to two by three K two A epsilon naught by D and C three is equal to two by three K three A epsilon naught by three D. और ये पैरेलल में है, पैरेलल में कैसे ऐड होते हैं? C one plus C two plus C three simply add होते हैं। अगर सिंपली ऐड होते हैं two by three A epsilon naught by D बाहर आ जाएगा और K one plus K two plus K three होगा। देखो जरा ऐसा कौन से ऑप्शन में हो रहा है, K one plus K two plus K three.
इस ऑप्शन में तो है नहीं, डी में, ऑप्शन नंबर डी में तो है नहीं। अच्छा, अगर सी फोर की बात करूं ना, ये जो हमारा सी फोर आ रहा है, ये सी फोर क्या होगा, इसका एरिया जो है वो पूरा ए है, क्योंकि ये तीनों एक ही जगह पे आ रहे हैं। इसका एरिया ए और इसका जो डिस्टेंस है वो डी बाई टू है, और इसका डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के फोर है। Two A epsilon naught by D into K four. अच्छा ये बताओ अब, ये जो पैरेलल कॉम्बिनेशन आया था और ये जो सी फोर है, पैरेलल कॉम्बिनेशन और सी फोर ये कैसे कनेक्टेड है? मतलब इन तीनों का कॉम्बिनेशन, इन तीनों का कॉम्बिनेशन और इस के फोर का कॉम्बिनेशन, कैसा कॉम्बिनेशन है? जल्दी से बताओ एक बार। इन तीनों का कॉम्बिनेशन और इस के फोर का कॉम्बिनेशन कैसा है? सीरीज है या पैरेलल है? अब ये सीरीज है, अगर ये सीरीज है तो रेसिप्रोकल होके ऐड होते हैं। अगर रेसिप्रोकल करके ऐड करूंगा, देखो कौन से तीन ऑप्शन में रेसिप्रोकल की फॉर्म में पड़ा हुआ है आंसर, कौन से तीन ऑप्शन में रेसिप्रोकल की फॉर्म में आंसर पड़ा हुआ है। आपके पास तीन ऑप्शन है, कौन से तीन ऑप्शन में? सी वाले में। बहुत बढ़िया, option number C is the correct answer. आप इसको ऐड करके देख लेना, one by C P plus one by C four is equal to one upon C equivalent. यहां से आपका ये रिलेशन सेटिस्फाई हो जाएगा, यहां से ये रिलेशन सेटिस्फाई हो जाएगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। Let's go for the another question. थोड़ा डिफिकल्ट था नो डाउट, क्योंकि आपको पहचानना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा भी सीरीज कॉम्बिनेशन है या पैरेलल कॉम्बिनेशन है, थोड़ा सा पहचानना डिफिकल्ट होगा। Let's go for the another question now. Three capacitor each of capacitance C of, uh, <coughs> breakdown voltage V are joined in series. The capacitance and breakdown voltage of the combination. बहुत इजी है यार ये, हर एक कैपेसिटर की capacitance सी है और उनका वोल्टेज वी है, सबको सीरीज में कनेक्ट कर दिया, तो आपने एक टोटल capacitance और total voltage of the combination निकालना है। अच्छा, सीरीज में capacitance कैसे ऐड होती है? तीन कैपेसिटर है, रेसिप्रोकल करके। अगर रेसिप्रोकल करोगे one upon C equivalent is equal to one by C plus one by C plus one by C, that is equal to three by C. C equivalent is equal to C by three. तो भाई ऑप्शन तो सी बाय थ्री वाला करेक्ट है, ए और सी तो हो गए गलत। अच्छा, वोल्टेज कैसे ऐड होती है? वोल्टेज कैसे ऐड होती है? सीरीज कॉम्बिनेशन में वोल्टेज को कैसे ऐड किया जाता है? सिंपली वोल्टेज ऐड करने के लिए आपको इसको सिंपली ऐड करना है, V one plus V two plus V three. तो V plus V plus V, total voltage will be three V. <laughs> हाँ भी कौन सा ऑप्शन आ रहा है अब? ऑप्शन नंबर डी है या बी है? ऑप्शन नंबर डी है या बी है? बी ऑप्शन करेक्ट आ रहा है यार, बढ़िया। Option number B is correct. Can we move to the next question now? एक ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट था, अभी तक बाकी जितने क्वेश्चन करे सारे आसान थे, बहुत अच्छे क्वेश्चन थे, क्योंकि ये वाला कंसेप्ट थोड़ा सा अलग था। भाई आपको पहचानना भी सीरीज कॉम्बिनेशन है या पैरेलल है, उसमें थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती थी। Let's go for another question. The network of four capacitor of equal, uh, capacitance C, sorry, of capacity equal to C, 2C, 3C and 4C. मतलब C1 आपका C है, ये 2C है, ये 3C है और ये 4C है। The ratio of charge on C2 and C4, C2 और C4 पे कितना चार्ज होगा? अच्छा बताओ, ये C, अब यहां से चार्ज जो आएगा ना, यहां से जो चार्ज आएगा वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अब ये पूरा सेम चार्ज यहीं पे घूमने वाला है, पूरा सेम चार्ज यहीं पे घूमने वाला है। मुझे एक बात बताओ, ये C1, C2 और C3, C1, C2 और C3 का कॉम्बिनेशन कैसा है? C1, C2 और C3 का कॉम्बिनेशन कैसा है? इन तीन कैपेसिटर का कॉम्बिनेशन कैसा है? सब में सेम चार्ज है, सबके अंदर सेम चार्ज है, सीरीज। बहुत बढ़िया। एक capacitance सी है, एक टू सी और एक थ्री सी है। सर आप बैठ के क्यों पढ़ा रहे हो? कभी तुम्हारे से किसी ने पूछा तुम बैठ के पेपर क्यों देते हो, खड़े होके क्यों नहीं देते हो? आग, आगे से नीट का पेपर होगा, तीन घंटे खड़े होके आपको पेपर देना है। <laughs> ये वोल्टेज भी है।
तो देखो अपने आप ही कंपटीशन कम हो जाएगा, ना कोई खड़े होकर पेपर दे पाएगा और ना उनके नंबर आएंगे। अब ये सी, टू सी और थ्री सी इनका सीरीज कॉम्बिनेशन है। One upon C S is equal to one by C plus one by two C plus one by three C. One by C बाहर आ गया, one plus one by two plus one by three. इसका एलसीएम आएगा six, six plus three plus two. One upon C S is equal to one by C into eleven by six. तो यहां से सी एस आ गया सिक्स सी बाई इलेवन। ठीक है। अच्छा, अब तुम्हें ये इनका कॉम्बिनेशन पता लग गया सिक्स सी बाई इलेवन। क्या तुम्हें ये बात पता है कौन सी चीज यहां पे सेम रहती है पैरेलल कॉम्बिनेशन में? पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या चीज सेम रहती है? जैसे सीरीज कॉम्बिनेशन में चार्ज सेम रहता है, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या चीज सेम रहती है? वोल्टेज। अच्छा, ये भी सुना होगा Q is equal to CV, तो वोल्टेज का फॉर्मूला Q बाई C, तो Q1 upon Q2 या Q1 upon C1। एक सिंपल सी बात करते हैं यार, यहां से हमें चार्ज का रेशियो निकालना है ना, Q बाई C हो गया ना, तो क्या बनेगा Q1 upon C1 is equal to Q2 upon C2। तो यहां से Q1 by Q2, Q1 by Q2 is equal to C1 by C2। Q1 by Q2 पहले की capacitance, इन तीनों की मिला के capacitance आई सिक्स सी बाई इलेवन और नीचे वाले की फोर सी, ये कैंसिल हो गया। The answer will be six upon six upon forty four, that is three upon twenty two. हाँ जी, क्या आंसर आ रहा है? हाँ, थ्री बाई ट्वेंटी टू आएगा, बढ़िया। मेरा तो यही आ रहा है, तुम लोग चेक कर लो अपना। Three by twenty two is the answer.
B, option B is the answer, three by twenty two. आसान क्वेश्चन है यार, आसान क्वेश्चन है। मतलब आपको करना क्या था, पहले टोटल कैपेसिटी निकाल ली, फिर वोल्टेज को सेम कर दिया। जब वोल्टेज को सेम करा तो Q1 upon Q, क्या sorry, Q1 upon V1 is equal to Q2 upon, sorry, Q1 upon C1 is equal to Q2 upon C2 आ गया। तो Q1 by Q2 is equal to C1 by C2, C1 और C2 की वैल्यू पुट करी और आंसर आ गया। हाँ मेरा C आ रहा है कहीं बोल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन था यार, इस क्वेश्चन को छोड़ के बाकी तो इजी चल रहे हैं अभी। Next question on your screen, Three capacitor each of capacity 4 microfarad are to be connected in such a way that their effective capacitance is, uh, 6 microfarad. This can be done. अच्छा कैसे करना है, हमारे पास तीन कैपेसिटर है, हर एक की कैपेसिटी 4 है और हमारे को टोटल कैपेसिटी 6 चाहिए, तो इसको कैसे करोगे? सबको सीरीज में कनेक्ट कर दो, सबको पैरेलल में कनेक्ट कर दो। अगर सबको सीरीज में करूंगा ना, अगर सबको सीरीज में करूंगा तो 1 upon C S is equal to one by four plus one by four plus one by four, तो ये आंसर आएगा फोर बाई थ्री। और अगर पैरेलल में करूंगा सारे के सारों को तो four plus four plus four answer आएगा 12। तो हमें यहां पे ये दोनों में से कोई भी ऑप्शन अभी करेक्ट नहीं है, ए भी नहीं है, बी भी नहीं है। ना कनेक्टिंग टू इन सीरीज, अब हमें दो सीरीज में कनेक्ट करने हैं, मतलब one by four plus one by four that is two by four, one by two, this is one upon C S, तो सी एस की वैल्यू आ गई 2, और इसके साथ एक पैरेलल में the answer is 6। Yes, two series and one in parallel combination, दो को सीरीज में करो और एक को पैरेलल कॉम्बिनेशन में कनेक्ट करो। Option number C is the correct answer. हाँ भाई सही है। अब दो सीरीज में कनेक्ट करके आंसर क्या आ जाएगा 2, और फिर उसके साथ एक पैरेलल में लगाओगे आंसर क्या आएगा, आंसर क्या आ जाएगा 6। टोटल आंसर हमारे को 6 ही चाहिए था, टोटल आंसर हमारे को 6 ही चाहिए था। एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था जहां पे थोड़ा सा आपको घुमाने की कोशिश की गई और बच्चे बहुत बढ़िया से पूछा गया।
चलें अब आगे, can we move to the next question? कितने हो गए? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ क्वेश्चन हो गए। Next question on your screen. A capacitor of capacity C1 is charged to, uh, voltage V volt and then connected in parallel to a uncharged capacitor C2. The final potential difference across each will be. याद करो वो कॉमन पोटेंशियल वाली चीज, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। अगर एक कैपेसिटर जिसकी कैपेसिटी C1 है और जिसका पोटेंशियल V है, इसको दूसरे कैपेसिटर के अक्रॉस कनेक्ट करा जिसकी कैपेसिटी C2 है, लेकिन ये अनचार्ज है, मतलब पोटेंशियल जीरो है, तो दोनों जब कनेक्ट कर दिए गए तो इनका कॉमन पोटेंशियल क्या होगा? उसका फॉर्मूला होता है C one V one plus C two V two divided by C one plus C two. So this will be C one V, अगले वाला तो जीरो ही है, C one plus C two. So the common potential will be C one V upon C one plus C two. Option number B is the correct. Yes, बढ़िया। <laughs> आसान था ना ये तो, ये तो इजी था, इसमें तो कोई डिफिकल्ट नहीं था, डायरेक्ट फॉर्मूला होता है हमारे पास। ये तो इजी था यार, इसको नहीं कह सकते डिफिकल्ट, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। आओ फिर अगले क्वेश्चन पे। अरे बाप रे बाप, What is the effective capacitance point between point X and Y? इस X और Y के बीच में टोटल capacitance कितनी है? वैसे तो कई बच्चे देखते ही समझ गए होंगे, वैसे तो कई बच्चे देखते ही समझ गए होंगे ये कौन सी कंडीशन का क्वेश्चन है, ये कौन सी कंडीशन का क्वेश्चन है, याद करके बताओ क्या नाम होता है उस कंडीशन का, याद होगा इस कंडीशन का नाम। ये बीच में एक कैपेसिटर होता है, दो कैपेसिटर ऊपर होते हैं, जो नीचे होते हैं, ऐसी ऐसी कंडीशन होती है एक। ये सिक्स माइक्रोफेरेड, हाँ व्हीटस्टोन ब्रिज, रेशो भी तो सेम है देखो।
ये सिक्स माइक्रोफेरेड, ये सिक्स माइक्रोफेरेड, ये सिक्स माइक्रोफेरेड, ये सिक्स माइक्रोफेरेड और बीच में ट्वेंटी माइक्रोफेरेड। अब इस बेचारे ट्वेंटी माइक्रोफेरेड का तो कोई रोल ही नहीं है, ये, ये ट्वेंटी वाले का तो कोई रोल ही नहीं है, तो ये तो हट जाएगा। अब क्या सर्किट बचेगा? एक सिक्स माइक्रोफेरेड, अगला सिक्स माइक्रोफेरेड, यहां पे सिक्स और फिर ये सिक्स। अच्छा, ऊपर वाले दो सिक्स माइक्रोफेरेड वाले कैपेसिटर सीरीज में, नीचे वाले दो सिक्स माइक्रोफेरेड वाले कैपेसिटर सीरीज में, और फिर इनका कॉम्बिनेशन पैरेलल का। सिक्स और सिक्स सीरीज में ऐड होके आंसर देंगे थ्री, पता है ना, one by six plus one by six, और ये भी ऐड होके आंसर क्या देंगे थ्री। तो ये थ्री और थ्री माइक्रोफेरेड, थ्री और थ्री माइक्रोफेरेड पैरेलल में है, और पैरेलल में सिंपली ऐड होके आंसर क्या देंगे सिक्स माइक्रोफेरेड। बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलें अगले क्वेश्चन पे। अब बस कुछ ये करते हैं यार, पहले पीछे से करते हैं अब जो बचे हुए क्वेश्चन है। A capacitor is charged with a battery and energy is, uh, stored as U. After disconnecting battery, battery को disconnect कर दिया. Another capacitor of same capacity is connected in parallel to the first capacitor. The energy stored in each capacitor will be. बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। क्या हुआ, एक कैपेसिटर था जिसको हमने चार्ज करा एनर्जी से और उसकी एनर्जी थी U. After disconnecting battery, another capacitor of same capacity is connected in parallel to the first capacitor. The energy stored in each capacitor will be. क्या बोल रहे हैं भाई? अब तुम्हें पता है कैपेसिटी इक्वल है, एक कैपेसिटर जिसका कैपेसिटी सी है और दूसरा कैपेसिटर जिसका कैपेसिटी सी है, दोनों का कैपेसिटी बराबर है। तुम्हें ये बात पता होगी भाई, अगर मान लो मैंने इनको कनेक्ट कर दिया, अगर इसका चार्ज क्यू था पहले और इसका जीरो था, कनेक्ट करने के बाद दोनों के पास इक्वल इक्वल चार्ज आएगा, दोनों के पास इक्वल इक्वल चार्ज आएगा, पता है ना, क्यू बाई टू और क्यू बाई टू। अगर पहले इसका एनर्जी यू था तो मतलब उसका फॉर्मूला था half Q square by C.
ऐसा ही है। अब चार्ज हो गया Q बाई टू और Q बाई टू, तो फाइनल एनर्जी एक कैपेसिटर की कितनी होगी, ये पूछा है ईच कैपेसिटर, तो होगा one by two Q by two का स्क्वायर इंटू में सी। तो final energy of each capacitor will be half Q square by C और बाहर फोर आ जाएगा। तो final energy is equal to initial energy by four, है ना। आ, you by two नहीं होगा। अगर मान लो देखो यार तुम्हें पता है जब भी चार्जेस को ऐसे बॉडीज को कनेक्ट करते हैं ना, तो बॉडीज को कनेक्ट करने के बाद एनर्जी लॉस जरूर होता है। <clears throat> देखो एनर्जी बढ़ तो सकती नहीं, एनर्जी बढ़ तो सकती नहीं, और you by two और you by two करा तो टोटल यू आ जाएगा। अगर टोटल यू आ गया तो ये भी नहीं हो सकता। हमें एनर्जी का लॉस कराना है, कम एनर्जी चाहिए पहले वाले से। पहले एनर्जी कितनी थी यू, अब u by four plus u by four क्या देगा u by two. There is a loss of energy of u by two. Half हो जा, जरूरी नहीं है हाफ होती है, मतलब अगर कैपेसिटर बराबर है, अगर कैपेसिटर की capacitance बराबर है तो हाफ हो जाती है, लेकिन वैसे हाफ नहीं होती है। वन बाय फोर हाउ? देखो यार एक सिंपल सी बात बोल रहा हूं, क्या तुम्हें ये पता है अभी चार्ज हाफ हाफ हो गया, Q बाई टू और Q बाई टू हो गया। अब जब चार्ज हाफ हो गया, energy depends on square of charge. अगर ये स्क्वायर ऑफ चार्ज पे डिपेंड कर रही है तो Q बाई टू के स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है, तो ये Q स्क्वायर बाय फोर हो जाएगा। और जब ये फोर बाहर आएगा, this will be the initial energy, तो energy decreases by four, energy decreases by four. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं फटाफट से आपकी। अरे भाई फेवरेट, मतलब इसका तो डायरेक्ट फॉर्मूला किया था। The parallel plate capacitor has an energy, uh, uniform electric field in a space between the plates. If the distance between the plate is d and area of the capacitor is, uh, plate is A, the energy stored in the capacitor will be. Energy stored किसके बराबर होगी? अरे एनर्जी डेंसिटी नहीं पूछी, एनर्जी पूछ रहा हूं, एनर्जी, एनर्जी पूछ रहा हूं, एनर्जी कितनी होगी। और एनर्जी निकालने के लिए एनर्जी डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर लेना, एनर्जी डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर लेना। Half epsilon naught E square into AD. ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर सी आ रहा है ना करेक्ट, बढ़िया। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ा करो, एनर्जी है या एनर्जी डेंसिटी है? It's energy density, option number C is correct. ठीक है, चलो आज का आखिरी क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये। अब इसके बाद इस session को खत्म करेंगे, तो जल्दी से एक बार बता दो यार इसका आंसर क्या होने वाला है। A capacitor is charged by a battery, the battery is removed and another uncharged capacitor is connected in another uncharged capacitor, identical uncharged, उसके जैसा ही। ये तो सेम नहीं आ गया। अभी पिछले वाला क्वेश्चन यही तो था, अब यही बोला था एनर्जी यू बाई फोर और U by four total U by two होगी तो आधी कम होगी। मतलब क्वेश्चन को किसी और वे में पूछ लिया। अब पहले एनर्जी यू थी, यू बाई टू इसके यू बाई फोर एक के पास, यू बाई फोर एक के पास, टोटल एनर्जी यू बाई टू आ गई। अगर यू से यू बाई टू होगी, यू से यू बाई टू होगी तो बताओ भाई कितना लॉस हुआ? It decreases by a factor of two. मतलब होना तो डिक्रीज ही है यार, अब होना तो डिक्रीज है। क्वेश्चन आसान हो गया क्योंकि इसमें इंक्रीज था, ये तो पॉसिबल नहीं है, सेम रह नहीं सकती, there is a decrease. Redistribution of charge पढ़ा था ना, टोटल पूछा था, ये टोटल एनर्जी का पूछा था, टोटल एनर्जी में कितना डिक्रीज होगा? It decreases by a factor of two, it decreases by a factor of two. ठीक है भाई, तो भाई आज का ये session यहीं पे खत्म करते हैं। एक ये होमवर्क क्वेश्चन है, इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो बिना किसी देरी के, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। बहुत सारे क्वेश्चन करें, कल से करंट इलेक्ट्रिसिटी करेंगे। और ये अनअकैडमी के ऑफर्स थे आप लोगों के लिए, ये ऑफलाइन सेंटर के ऑफर, फिर उसके बाद स्टेट सीईटी के offer, complete offer, counselling festival और प्लस Subscription के ऑफर्स। तो बहुत सारे ऑफर्स थे जो आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, इनका बेनिफिट उठाओ और फटाफट से इसके अंदर Enroll हो जाओ जल्दी से। चलिए, thank you so much. Now will meet you in the next session tomorrow at with the introduction to current electricity. Thank you, thank you so much, thank you.